स्वामी रामकृष्ण परमहोस एक ऐसे संत्व थे जिन्होंने मा काली का स्पष्ठ साक्षातकार किया था जिन्होंने मा काली के चरणों में अपना सर्वस्च समर्पित कर दिया था वो कहते थे ये संपून जगर ये चराचर सब कुछ मा की चेतना से व्याप्त है यही चेतना बंगाल की काली पुजा में दिखती है यही चेतना बंगाल और पूरे भारत की आस्था में दिखती है इसी चेतना और शक्ती के एक पुझ को स्वामी विवेकानन जैसे यूग पुरुषों के रूप में स्वामी रामकृष्ण परहुस ने प्रदिप्त किया था स्वामी विवेकानन को मा काली की जो अनुहूती हुई उनके जो अध्यात्मिक दर्शन हुई है उसने उनके भीतर और साधार उर्जा और सामर्त का संचार किया था स्वामी विवेकानन जैसा ओजस्ची विव्यक्तित्वा इतना विराठ चरित्र लेकिन जगनमाता काली की स्मृति में उनकी भक्ति में वो छोटे बच्चे की तरफ भीवल हो जाते थे भक्ति के ऐसी ही निश्चलता और शक्ति साधना का ऐसा ही सामर्त है मैं हमेशा पुझ्य स्वामी आत्मस्थानन जी के भीतर भी देखता था और उनकी बातों में भी माकाली की चर्टा होती रहती थी और मुझे आद है जब भी बेलूमर जाना हो गंगा के तर्ट पर बैठे हो और दूर माकाली का मंदिर दिखाई जेता हो तो स्वाभाविक एक लगाव बन जाता था जब आस्था इतनी पवित्र होती है तो शक्ति साक्षात हमारा पत्रदर्शन करती है इसलिए माकाली का वो असिमीत असीम आशिरवाद हमेशा भारत के साथ है भारत इसी आध्यात्मिक उर्जा को लेकर आज विश्व कल्यान की भावना से आगे बढ़ रहा है झाल